दोस्तों रूस के लूना 25 को जिंदा करने के लिए चंद्रियान 3 की मदद ली जाएगी अभी अभी सबसे बड़ी और हैरान कर दिन वाली खबर सामने निकल कर आ रही है जिया दोस्तों पुतिन ने रोते हुए भारत से मदद मांगी है भारत से कहा है की हमारे लूना 25 का पता लगाया जाये हमारा लूना 25 चांद के साओथ पोल पर किस जगह पड़ा है दोस्तों आपको बता दें आज रूस का लूना 25 पूरितरा से धरा साही हो गया है चांद के साउथ पोल पर टकरा कर पूरी तरह से क्रेस हो गया है जिस लुना 25 को चांद फतह करने के लिए वनाय गया था आज वो पूरी तरह से फेल हो गया है अभी अभी रूस की स्पेस एजंसी रोस कोस्मोस ने बड़ा एनॉंसमेंट करते हुए पूरी दुनिया को बताय है दोस्तों आपको बता दें रूस चंद्रियान 3 से पहले चांद पर पहुंचने वाला था रूस ने अपने लुना 25 के स्पीड चंद्रियान 3 की स्पीड से 5 गुना बढ़ा दी थी और वो कहते नहीं जल्दी का काम सैतान का होता है जिया इसी भूल के कारण इसी चुक के क कारण आज लुना 25 पूरी तरह से फेल हो गया है चांद के साउथ पूल पर जाकर क्रेस हो गया है दोस्तों धन्य बाद तो हमें अपने इस रूक के वैग्यान को कहना चाहिए हमारे इस रूक वैग्यान को ने चंद्रियान 3 को जिस प्रोसेस से चांद पर पहुंचाया है उसको हमें सलाम करना चाहिए जिया अगर ये प्रोसेस अधर कंट्री रूस भी अपनाता तो आज उसका लुना 25 क्रेस्ट न होता अब आपको अंदाजा लगी गया होगा आप लोग अभी तक सोचते थे कि इस रोच चंद्रियान 3 को लेंडिंग करने में इतना टाइम क्यो लग रहा है जहां रूस चीन और अमेरिका पांस दिन में सिर्फ पांस दिन में चांद पर अपने स्पेस क्राप्ट को पहुचा देते हैं लेकिन आज आपको इस चीज का अभास हो गया होगा आप लोग इस रोपर गर्व कर रहे होंगे कि इस रो ने जो किया बहुत अच् दोस्तों अभी अभी लूना 25 को लेकर सबसे बड़ी खबर आ रही है पुतिन की आखों से आशू बंद नहीं हो रहा है क्योंकि पुतिन को बहुत बड़ा जटका लगा है अभी अभी पुतिन ने भारस से मदद मागी है चंद्रियान 3 में लगे सिंसर और कैमरे के मदद से लूना 25 को ढूंडा जाएगा लूना 25 के सिगनल अभी कई सिगनल काम कर रहे होंगे उनसे कनेक्ट किया जाएगा ऐसी खबर सामने निकलकार आ रही है एक ना मत भूलिएगा और चंद्रियान 3 के सफल लेंडिंग के लिए दोस्तों एक लाइक तो बनता है वीडियो को कर चुका है बस अंतिम पड़ाओ में फसा हुआ है यानि चंद्रियान 3 के लेंडिंग प्रोसेस सुरू हो गई है चंद्रियान 3 के डी बूस्टिंग भी कर दी गई है यानि चंद्रियान 3 के स्पीड को कंट्रोल में लाया गया है उसकी स्पीड को कम कर दिया गया है देखा कि एक बार उन्हें जटका लगा जब लूना 25 क्रेस हुआ क्योंकि काफी दुखत समचार है दोस्तों आप भी हिल गए होंगे लूना 25 को लेकर जहां रूज यैसी स्पेस एजन्सी जो की काफी एडवांस स्पेस एजन्सी है उसके पास एडवांस टेकलोजी है आज वो धारसा ही हो गया है आज वो फेल हो गया है तो कहीं कहीं लूना 25 का क्रेस लेंडिंग सभी को सोचने पर मजबूर कर दिया है कहीं कहीं सुरुक बैग्यानकों के भी दिल की धड़कने तेज हो गई है क्योंकि चंद्रियान्थ्री अब उस जगा पहुंच गया है उसके बाद चंद्रियान्थ्री की जो आगे का प्रोसस है दोस्तों वो उतना आसान नहीं है क्योंकि चांद पर क्रेटर मौजूद हो सकते हैं चांद पर पहाड मौजूद हो सकते है अभी तो चंद्रियांत्री को चांद के ग्रेविटी को फेस करना है। बहुत सारी दिकते हैं लेकिन देखा जाया तो जिस हिसाब से हमारा चंद्रियांत्री आगे बढ़ रहा है उस हिसाब से देखा जाया तो ये कुछ नहीं है। चंद्रियान 3 में नहीं दे सकता है अब दोस्तों याल लेते हैं कि रूस का LUNA 25 प्राइब कीस बज़ा से क्रेच हुआ है रूस की स्पेस एजन्सी रोसमोस कोस ने क्या बताया है रूस की स्पेस एजन्सी रोसमोस कोस का कहना है कि हमारा लूना 25 चान्द के ओर्बिट को पकड़ नहीं वाला था तभी लूना 25 में कुछ टेक्निकल इसू हमें दिखाई दिया उसके बाद हमारी टीम दोरा टेक्निकल इसू को दूर कर दिया गया उसके बाद लूना 25 को कमांड भेजा गया कमांड मिलते ही लूना 25 चान के ओर्बिट को पकल लिया चान के ओर्बिट का चक्कर ही लगा रहा था उसी दवरान हमारी टीम दोरा लूना 25 की डिबूस्टिंग करने का प्रोसेच चालू हुआ लूना 25 का डिबूस्टिंग होने ही वाला था तभी Luna 25 से हमारी टीम का संपर्ग तूट जाता है ये इसलिए हुआ क्योंकि Luna 25 को जिस ओर्विट में हमें भेजना था हम उसके लिए कमांड दिये थे लेकिन हुआ ये कि Luna 25 दूसरे ओर्विट में चला गया दूसरे ओर्विट में जाते ही उससे हमारा संपर्ग पूरी तरह से तूट गया संपर्ग तूटते ही Luna 25 आउट आफ कंट्रोल हो गया और उसके बाद उसकी स्पीड बहुत जादा बढ़ती गई उसके बाद हो सकता है कि Luna 25 चांद के साउट पोल पर जाकर क्रेस हो गया होगा क्योंकि आगे का डेटा हमारे पास नहीं है रोसमोस कोस का कहना है आगे ऐसा क्या हुआ था यानि दूसरे और विट में ऐसा क्या हुआ था इसके बारे में हमारे पास कोई डेटा मौजूद नहीं है इसलिए हम चंद्रियान 3 की मदद लेंगे चोंकि वहाँ पर चंद्रियान 3 मौजूद था चंद्रियान 3 के आँखों के सामने ऐसा हुआ है इसलिए चंद्रियान 3 के डेटा से हमें ये जानकारी मिल सकते है कि आखिर लूना 25 के साथ दूसरे और यूट में क्या हुआ था दोस्तों आपको बता दे हमारा चंद्रियान 3 चांद के साउथ पोल पर ही मड़ा रहा है चांद के साउथ पोल पर ही उसकी लेंडिंग धिरे धिरे कराई जा रही है वहीं पर लूना 25 लेंडिंग जब उसकी कराई जा रही थी उसी वक्त वो क्रेस हुआ है बताया जा रहा है लूना 25 साउथ पोल पर ही जाकर कहीं गिरा हुआ है अब लूना टॉन्टि फाइब के लोकेशन का पता चंद्रियान थ्री में लगे कैमरे और सेंसर द्वारा लगाया जाएगा साथी साथ अगर लूना 25 के सेंसर काम कर रहे होंगे इसका जीता जाकता उदारण आप देख चुके हैं चंद्रियान्थी ने चंद्रियान्टु को भी जिन्धा किया है तो उसी तरह अब चंद्रियान्थी की मदद से Luna 25 भी जिन्दा किया जाएगा ऐसी खबर सामने निकल कर आ रही है ये बहुत बड़ी खबर है और भारत के लिए गर्व की बात है दोस्तों पुतिन ने एलान कर दिया है कि हम भारत को मुह मागी रखम दे सकते हैं तेल के दामों को बेहत कम कर सकते हैं बस हमें भारत की मदद चाहिए अगर भारत इस काम के लिए तैयार हो जाता है था मैं बड सूबनाथ ने चंदरियां थ्री रेंडिंग के पक्की डेरग बता दी है क्योंकि अब इसुरुक व्यग्जानकों को कोई मिनट पर पहुंचेगा 23 अगस्त को 6 बचकर 4 मिनट पर उसकी लेंडिंग हो जाएगी ये पूरी तरह से कन्फर्म है और दोस्तों इस वर से प्राथना करिए कि हमारा चंद्रियांत्री सही सलामत चांद के जमीन पर पहुंच जाए और उसकी सॉप्ट लेंडिंग कन्फर्म हो जाए तो दोस्तों फटाबट वीडियो को लाइक करिए तो दोस्तों जय हिंद जय भार